भारतीय नैतिकता का आधार वेद हैं। भारतीय नैतिकता में सबसे बड़ी कठिनाई है इसका वर्णन करने में कि भारत में जो कॉमन मैन है, आम आदमी है, वो नैतिकता को नैतिक ग्रंथों से नहीं लेता, बल्कि धार्मिक ग्रंथों से लेता है, पुराणों से और जो भी धार्मिक ग्रंथ हैं उनसे लेता है। तो इसलिए दिक्कत ये हो जाती है कि वो मॉरलिटी है या नैतिकता है, उसमें यानी मॉरल है वो या एथिक्स है। हम एथिकल सिद्धांतों की केवल बात करेंगे, ये जो पौराणिक सूक्तियाँ हैं इनकी बात नहीं करेंगे, क्योंकि पुराणों में बहुत सूक्तियाँ हैं और उनको ही लोग मॉरल समझ के अपने जीवन में पालन करते हैं। बहुत सारे लोग तो ज़्यादातर लोग तो ऐसे हैं जिन्होंने वो ग्रंथ ही नहीं पढ़े जिनके अंदर नैतिकता है। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि संस्कृत का एक शब्द ऐसा है जिसका पर्यायवाची, जिसका समानार्थक शब्द अंग्रेजी में नहीं है, और उसकी वजह से बहुत बड़ा भ्रांति पैदा हो जाती है। वो शब्द है धर्म। लोग धर्म को रिलीजन मानते हैं, धर्म रिलीजन नहीं है। धर्म तो रिलीजन से बिल्कुल अलग चीज़ है। तो नैतिकता जो है वो धर्म है, रिलीजन नहीं है। लोग रिलीजन में से नैतिकता निकाल रहे हैं। तो इसलिए भारतीय नैतिकता का वर्णन करने में ये पड़ पड़ता है कि हमें वो चीज़ें लानी पड़ती हैं जो धर्म से संबंधित है, रिलीजन से संबंधित नहीं है, और उनका आधार सबसे पहले वेद में आता है। अब वेद में बहुत सारे सूक्त ऐसे दिए हुए हैं, उनको हम कहते हैं कि जितने भी संसार के अंदर धर्म हैं, धर्म का मतलब नैतिक सिद्धांत है, उन सब का आधार वेद है, वो वेद में से ही निकले हैं। वेद में एक शब्द आता है, बहुत प्रसिद्ध शब्द है और बहुत महत्वपूर्ण शब्द है, वो आता है ऋत। अब ऋत का अर्थ भी करते हुए बड़ी दिक्कत पड़ती है। बहुत सारे लोग तो कहते हैं ऋत माने सत्य, और कुछ लोग कहते हैं ऋत माने रेगुलरिटी। संसार के अंदर जितनी भी चीज़ें चल रही हैं प्रकृति में, बड़ी रेगुलरिटी से चल रही हैं। सूरज बड़े रेगुलर ढंग से निकलता है कि सर्दियों में इतने बजे निकलेगा, गर्मियों में इतने बजे निकलेगा, और ये रेगुलरिटी पता नहीं कब से चल रही है। इसी तरह से और भी चीज़ें, नदियां हैं, रितम अर्पणम सैंधवा, ये जो नदियां हैं ये सारी की सारी ऋत के अनुसार पालन करती हुई ये ऊंचे से नीचे की तरफ आती हैं। कहीं ऐसा नहीं होता कि पानी नीचे से ऊपर की तरफ चढ़ रहा हो।
तो रित के अनुसार, रित माने रेगुलरिटी इन लाइफ। अब हम भगवान से मानते हैं, वेद वाले मानते हैं कि ऋतस्य पथा प्रेत, हमारे जीवन में भी ऐसी रेगुलरिटी आ जाए जैसी इस ब्रह्मांड में है। सारे ब्रह्मांड की एक एक चीज़ जो है उसके अंदर बड़ी रेगुलरिटी है। उसको आम भाषा में लोगों ने चाहे सत्य कह दिया हो, लेकिन नैतिक लोग उसको रेगुलरिटी मानते हैं। हमारे लाइफ के अंदर रेगुलरिटी आएगी तो हमारा लाइफ, हमारा जीवन जो है वो हमेशा नैतिकता की तरफ जाएगा, अनैतिकता की तरफ जाएगा नहीं। इसलिए हमने वेद में भगवान से एक ही चीज़ मांगी, ऋतस्य पथा प्रेत, हमें भी रित के मार्ग पर चलाना है भगवान, हमारे जीवन में कहीं भी इरेगुलरिटी ना आने पाए। अब ये इरेगुलरिटी सारे जीवन में जब आती है तो इसको हम ये कह सकते हैं कि इसके हिसाब से हम जब डिफाइन, जब किसी चीज़ की परिभाषा देंगे तो वहाँ ये परिभाषा हो जाएगी, चरित्र की परिभाषा, कि character depends, character is dependability. हम किस चीज़ के लिए तुम्हारे ऊपर निर्भर रह सकते हैं कि तुम यही काम करोगे हमेशा। तो इसलिए लोगों ने कहा कि एक आदमी जिसका कोई कैरेक्टर नहीं, कोई चरित्र नहीं, उस आदमी से वो अच्छा है जिसका चरित्र दुष्चरित्र आदमी अच्छा है, क्योंकि हम उसके बारे में ये पहले से ही बता सकते हैं कि जहाँ भी जाएगा दुष्चरित्र करेगा, इससे बच करके रहना। और जो अच्छे चरित्र का, सच्चरित्र का आदमी है, उसके बारे में हम बता सकते हैं कि जहाँ भी जाएगा अच्छा ही काम करेगा, इसलिए इसके साथ जुड़ना। और जिसके अंदर कोई चरित्र ही नहीं है उसके बारे में हम क्या बताएंगे। तो ये रेगुलरिटी हमारे चरित्र का मापदंड है। हमारे जीवन इससे रेगुलरिटी से डिपेंडेबिलिटी आती है, और यही चरित्र की सच्ची परिभाषा है। किस काम के लिए हम आपके ऊपर डिपेंड कर सकते हैं, वही आपका चरित्र है। तो वेद से लोगों ने रेगुलरिटी को लिया जीवन में, और उस रेगुलरिटी को देखने के लिए कि कहाँ से मिलेगी, उन्होंने कहा कि रेगुलरिटी हमारे ऊपर कोई थोपेगा नहीं, बल्कि क्या होगा कि हमारी बुद्धि इसको खोजेगी। विवेक, बुद्धि के अंदर होता है विवेक, एक तो बुद्धि होती है इंटेलिजेंस हमारी, एक होती है विजडम। तो विवेक खोजेगा। तो इसलिए हमने भगवान से कहा धियो यो न प्रचोदयात। हमने भगवान की पूजा करके गायत्री मंत्र में और अंत में क्या मांगा कि हमारी बुद्धियां जो हैं वो उस मार्ग पर चलें जो वेद में निश्चित किया हुआ है। प्रचोदयात माने वेद द्वारा निर्धारित जो मार्ग है वो है हमारा रित का मार्ग। तो हमारी बुद्धियां हमेशा, हे भगवान, हमें कार नहीं, पैसा नहीं, ढेला नहीं, कोठी नहीं, कुछ नहीं मांगते हम भगवान से। ये पौराणिक लोग हैं, मांगते हैं भगवान मुझे बेटा दे देना, भगवान मुझे कार बनवा देना। लेकिन जो नैतिक आदमी है, जो वेद का आदमी है, वो कहेगा भगवान मुझे बुद्धि ऐसी देना कि मेरी बुद्धि हमेशा मेरी जो, मेरा जो विवेक है वो हमेशा प्रचोदयात वेद के दिखाए हुए मार्ग पर चले। तो ये वेद के ऊपर चलने वाला जो है, ये हमारी बुद्धि से निर्धारित होगा कि मैं कौन से मार्ग पर चलूँ तो वो सत्य मार्ग होगा और कौन सा मार्ग है जो गलत मार्ग होगा। अब जब इसकी परिभाषा हम देने लगे तो हमने बिल्कुल अलग कर दिया। हमने कर दिया कि नैतिकता यानी धर्म रिलीजन नहीं है। तो धर्म की परिभाषा देने के लिए स्मृतियाँ आई। वेद को हम कहते हैं श्रुति। श्रुति की व्याख्या करने के लिए स्मृतियाँ लिखी गई। वेद के जो मंत्र हैं उनकी व्याख्या करने के लिए ऋषियों ने स्मृतियाँ लिखी। अब जब स्मृति हैं, इनके अंदर सबसे महत्वपूर्ण स्मृति है मनु स्मृति। मनु ने कहा कि धर्म को क्या है, इसके दस लक्षण हैं। धृति, क्षमा, दम, अस्तेय, शौचम, इंद्रिय निग्रह, धी, विद्या, सत्यम, अक्रोध, ये दस धर्म के लक्षण हैं। इसमें कहीं ईश्वर की पूजा नहीं आई। ईश्वर की पूजा धर्म का लक्षण नहीं है, वो रिलीजन का लक्षण है। धर्म की पूजा क्यों क्या आया? धृति, धैर्य से काम जो आदमी कर सकता है वही नैतिक हो सकता है। जो अधीर आदमी है, यानी जल्दबाजी करके हर काम को करता है, वो गलत काम कर सकता है, उसमें नैतिकता नहीं आ सकती। तो पहली चीज़ मानेंगे धैर्य, धृति, क्षमा। हमारे अंदर इतनी शक्ति होना चाहिए, क्षमा वही कर सकता है जो शक्तिशाली हो। एक चूहा अगर ये कहे शेर से कि मैं तुझे क्षमा करता हूँ, तो ये क्षमा नहीं है, ये कायरता है। और जब शेर कहे कि चूहा तूने मेरे कान तो काटे, लेकिन मैं पंजा मार के तुझे मार भी सकता था, लेकिन जा मैंने तुझे छोड़ दिया, तो ये क्षमा। तो क्षमा वीरों का आभूषण है, कायरों को कायरता छिपाने का <clears throat> साधन नहीं है। तो धृति, क्षमा, दम। अब हमारे अंदर ये शक्ति पैदा होनी चाहिए, ये धर्म का लक्षण है। हमारे अंदर ये शक्ति होना चाहिए कि हम अपने दमन कर सकें अपने बुरे विचारों का। कोई बुरा विचार हमारी तरफ आए तो हम उसको दमन कर दें, रोक दें। हमारे मन में नहीं आना चाहिए विचार, हम उसको निकाल के फेंक दें। तो धृति, क्षमा, दम, अस्तेय, यानी जिस चीज़ पर हमारा अधिकार नहीं है उस चीज़ को लेने की भी हम चेष्टा नहीं करेंगे। पहले ये तय करेंगे कि मेरा इस पर अधिकार है या नहीं है, और अगर मेरा अधिकार नहीं बनता तो मैं उसको सड़क पर सोना भी पड़ा हुआ है तो मैं खड़े होकर सोचूंगा कि क्या मेरा अधिकार बनता है सोने को उठाने का। इसलिए पुराने ज़माने में जब लोग धर्म का पालन करते थे तो सोना भी सड़क पर पड़ा हुआ है तो एक एक महीने के बाद भी कोई आएगा तो अपना सोना उठा लेता था, कोई उसको उठाता नहीं था।
क्योंकि जब तक अपना अधिकार न बने हम उसको उठा नहीं सकते। तो अस्तेय का मतलब कोई ऐसी चीज़, अब नए ज़माने में इसकी और भी व्याख्या कर दी है। नए ज़माने में गांधी जी ने कहा है कि अस्तेय में ये है कि जिस चीज़ पर मेरा अधिकार नहीं बनता, मैं दफ्तर में नौकरी करता हूँ, वहाँ गप्पे मारने का मेरा अधिकार नहीं बनता, तो मैं समय की चोरी भी एक चोरी है एक तरह की। अस्तेय का मतलब चोरी, तो चोर ये भी समय की एक चोरी है। मैं दफ्तर में जाऊँ तो दस बजे से पाँच बजे तक सिंसियरली काम करूँ, तो धन की चोरी चोरी नहीं होती, समय की चोरी भी चोरी मानी जाती है। तो नए लोग नई नई व्याख्या कर रहे हैं, लेकिन अस्तेय धर्म का लक्षण है। तो धृति क्षमा दम अस्तेय शौच, क्लीनलीनेस, आंतरिक और बाह्य दोनों तरह की क्लीनलीनेस होनी चाहिए। मेरे घर में कूड़ा है, मैंने उठा करके दरवाजे पे किसी दुब्बर बराबर रख दिया, तो बाह्य क्लीननेस नहीं आई, क्योंकि उसकी गंदगी, उसके कीटाणु मेरे घर में आएंगे। तो वो वातावरण भी मेरा बिल्कुल शुद्ध होना चाहिए, ये बाह्य क्लीननेस। मेरे घर के पीछे कोई गंदा तालाब है, तो मैंने अपने घर में तो झाड़ू लगा ली, लेकिन उस गंदे तालाब को बंद नहीं किया, तो उसकी दुर्गंध मेरे घर में आएगी और मेरे घर के अंदर मेरे सारे, क्योंकि सुगंध आदमी को प्रसन्न करती है, दुर्गंध आदमी को दुखी करती है, तो दुर्गंध मुझे दुखी करेगी। तो बाह्य शौच भी होना चाहिए, बिल्कुल सफाई, सारा मेरा जो वातावरण है वो साफ होना चाहिए। और आंतरिक शौच, उसके लिए हम भोजन ऐसा करें कि अंदर कोई मल ना जमने पाए, ये शौच हमारा अंदर से भी होना चाहिए। तो आंतरिक और बाह्य दोनों शौच होने चाहिए। अब शौचम इंद्रिय निग्रह, हमारी इंद्रियां हमें बहुत दुखी करती हैं। हम पिक्चर देख, हम परीक्षा देने जा रहे हैं और वहाँ कोई डांस हो रहा है बहुत अच्छा, तो आंखें कहेंगी बड़ा अच्छा डांस हो रहा है, मैं रुक जाऊँ, और डांस देखने के लिए मैं वहाँ रुक जाऊँगा। नतीजा क्या होगा, परीक्षा का टाइम निकल जाएगा, जब मैं पहुँचूँगा उन्होंने कहा अब तो एंट-, एंट्री बंद हो गई। तो इसलिए इंद्रियों पर कंट्रोल करने की शक्ति होनी चाहिए। बड़ा अच्छा सुंदर दृश्य भी दिखाई दे रहा है, लेकिन मैं देखूं कि ये दृश्य जो है मुझे नुकसान पहुंचाने वाला है, तो मैं अपनी आंखों को उधर से फेर लूं। और भी इंद्रियां इस तरह की हैं जो हमें दुखी करने वाली हैं, उन इंद्रियों पर पूरा नियंत्रण। मैं इंद्रियों का गुलाम नहीं, इंद्रियां मेरी गुलाम है। तो इंद्रिय निग्रह, शौचम इंद्रिय निग्रह। अब धी, ये तो हमने अभी देखा कि हमने भगवान से धी मांगी है, विजडम, बुद्धि नहीं मांगी, हमने धी कहा। हमने कहा कि भगवान हमारे अंदर ये शक्ति दो कि हम अच्छे और बुरे को पहचान कर सकें कि ये अच्छा है ये बुरा है। ये रित का, रित के रास्ते पर चले हम, तो हम गायत्री मंत्र जो सबसे बड़ा महामंत्र है, धियो यो ना, हमारी धी को, हमारे विजडम को, हमारे विवेक को सही रास्ते पर चलाना, वेद मार्ग पर चलाना, तो धी। उसके बाद विद्या, विद्या विहीनम पशु भी समानम। जिस आदमी ने विद्या प्राप्त नहीं की उसको पशु समझना चाहिए, वो आदमी नहीं है।
तो विद्या होगी। धी विद्या सत्यम, सत्य का पालन मेरे जीवन में होगा। मैं अपने सारे आचरण में, सत्य का मतलब ये नहीं है कि दो और दो चार सत्य बोल दी तो मैं बड़ा मॉरल आदमी बन गया। सत्य का मतलब है मेरी वाणी, मेरे एक्शन, जो मैं बोलता हूँ और जो मैं कहता हूँ और जो मेरा एक्शन है, उनके अंदर बिल्कुल सामंजस्य होना चाहिए। अगर मैं कहता हूँ कि तुझे जान से मारूंगा तो जान से मारने की होनी चाहिए, और कहता रहा हूँ कि मैं तुझसे बड़ा प्यार करता हूँ, ये वो पीछे से छुरा घोंप दिया, ये सत्यम नहीं है। तो सत्य का मतलब जैसे हमारे विचार हैं, विचारों में, वाणी में और कृत, हमारे कृत्य में, तीनों में जब सामंजस्य हो जाता है तो हम कहेंगे हमारे जीवन में सत्य आ गया। और चौथ अंतिम चीज़ रखी अक्रोध, क्रोध को जीतना। अब क्रोध तो बहुत बड़ी अग्नि है। वैसे तो महात्मा बुद्ध जो हैं उन्होंने छोटी सी बात कह दी, लेकिन बड़ा असंभव है वो। बुद्ध को उनके चेले ने, बुद्ध के चेले ने उनसे कहा कि महाराज क्रोध तो बहुत बड़ी अग्नि है जो आदमी को जला देती है, तो क्रोध पे कैसे नियंत्रण करें? तो बुद्ध ने कहा कि आनंद, जहाँ अग्नि लगी हो वहाँ क्या करते हैं, पानी छिड़कते हैं। उसने कहा, तो कहते हैं जब क्रोध आया हो दो घूंट जल पी लो, क्रोध शांत हो जाएगा। लेकिन क्रोध, उन्होंने बुद्ध ने ये नहीं सोचा कि वो जल पीने क्यों जाएगा जिसको क्रोध आ रहा है। क्रोध को कंट्रोल वही कर सकता है जिसके अंदर नैतिकता हो। तो क्रोध आ रहा है मुझे, और क्रोध सब पाप का मूल है। जितने दुनिया में पाप होते हैं वो सब क्रोध के कारण से होते हैं। तो इसलिए क्रोध को जो आदमी कंट्रोल नहीं कर सकता उससे हमेशा पाप होंगे, पाप हो जाएगा। तो जिसमें ये दस मनु कहते हैं, जिसमें ये दस लक्षण और जितनी मात्रा में दिखाई दें उतना ही वो धर्मात्मा है, और जिसमें ये लक्षण न दिखाई दें वो धर्मात्मा नहीं है। चाहे वो तिलक लगा रहा हो, माला लगा रहा हो, माला फेर रहा हो, कुछ कर रहा हो, क्योंकि वो रिलीजन का काम है, नैतिकता का, धर्म का काम नहीं है। धर्म के यही लक्षण हैं। अब इन लक्षणों को कहीं कोई पालन तो करता नहीं, वो धर्म की तरफ चले जाते हैं, पुराणों की तरफ के है, उसमें फलां पुराण में लिखा हुआ है। तो ये नैतिकता भारत की बड़ी ऊंची है। अब हमने इस नैतिकता को लेकर के जब देखा तो हमने कहा कि धर्म के बारे में हमें ज्ञान दो। आप कह रहे हो कि धर्म के बारे में लोग पालन नहीं करते। तो युधिष्ठिर से यक्ष ने पूछा, युधिष्ठिर तुम्हारे भाई बेहोश पड़े हैं, इनको जिंदा करूंगा तो मुझे एक तुम्हें मेरे प्रश्नों का उत्तर देना पड़ेगा। तो पहला मेरा प्रश्न यह है कि धर्म का ज्ञान तुम्हें है या नहीं है, धर्म क्या है? तो युधिष्ठिर ने कहा कि श्रुति विभिन्न स्मृति च भिन्न नैको मुनिरस्य वचनम प्रमाणम धर्मस्य तत्वं गूतम निहायाम धर्मस्य तत्वं निहितम गुहायाम महाजनो येन गते सुपंथा। उन्होंने कहा महाराज वेद में अलग अलग जगह अलग अलग बात कही गई है, ऋग्वेद में और बात कही गई है, यजुर्वेद में, तो ये श्रुतियाँ भिन्न भिन्न हैं।
इनको मिलाने के लिए, इनकी व्याख्या करने के लिए स्मृतियाँ लिखी गई। सत, अब स्मृतियों में याज्ञवल्क्य ने और तरह से किसी शब्द का अर्थ किया, मनु ने और तरह से किया, देवल ने और तरह से किया, पराशर ने और तरह से किया। तो स्मृतियों में भिन्न भिन्न वेद के अर्थ किए गए हैं। तो स्मृतियाँ भिन्न भिन्न हैं। अब मुनि जो हैं वो खड़े हुए, उन्होंने कहा कि वेद में से ये मैंने शब्द निकाला। बहुत सारे मुनि आते हैं, भाषण करते हैं, तो वो एक शब्द, एक मार्ग निकाल लिया, वेद में से दो शब्द निकाल लिए, उन्हीं पे लेक्चर दे गए। तो एक मुनि के वचन को प्रमाण नहीं मान सकते हम, किसी एक आदमी के बात बात को हम प्रमाण नहीं मानेंगे। तो धर्मस्य तत्वम निहितम गुहायाम, धर्म को ज्ञान, धर्म का ज्ञान बड़ा गहरा है। इसलिए महाजन जो विद्वान लोग हैं, महाजन लोग हैं, जो बहुत बहुत ऊंची पदवी पर प्राप्त हैं, जिन्होंने बहुत गहरा अध्ययन किया है, वो जो हमें रास्ता बताया उसी पंथ को चलना यही हमारा धर्म है। क्योंकि हर आदमी, छोटा मोटा आदमी ना वेद पढ़ सकता है। वेद की व्याख्या किसने सही की है, वेद के शब्द का किसने सही अर्थ निकाला है, मनु ने सही अर्थ निकाला है या देवल ने, ये हर आदमी के बस की बात नहीं है। तो इसलिए जो बड़े आदमी हैं, महापुरुष हैं, उन महापुरुषों के कहने पर चलो, यही तुम्हारे कॉमन मैन की मॉरलिटी यही है। और महापुरुषों की मॉरलिटी क्या है? वेद का ज्ञान। तो ये इन्होंने कहा कि ये हमारा वेद का ज्ञान है। फिर भी लोगों ने कहा कि कुछ तो बताओ, नैतिकता कैसे निकालेंगे? तो इन्होंने चार चीज़ें बताई नैतिकता में। पहले स्मृति श्रुति लो, वेद में जाके देखो कि क्या कहा गया है। फिर स्मृतियों में आकर के ढूंढो कि इस स्मृति में तो वेद, श्रुति, स्मृति, उसके बाद आकर के जब श्रुति और स्मृति में देख लो ना, उसके बाद ये देखो कि इसमें कौन सी चीज़ ऐसी है जो हमें ज़्यादा अच्छी लग रही है। हम स्वस्थ च प्रिय आत्मना, मन को अच्छी लगने वाली चीज़ नहीं। आत्मा चूँकि भगवान से मिली होती है तो मेरी आत्मा क्या कहती है, उर्दू में इसको ज़मीर कहते हैं और इंग्लिश में इसको कॉन्शियंस कहते हैं। मेरा कॉन्शियंस क्या कहता है कि देवल वाली बात ज़्यादा अच्छी है या मनु वाली, मनु ने जो व्याख्या की है वेद की ज़्यादा अच्छी है। तो मेरा अंदर से अंतरात्मा क्या कहती है, मेरा ज़मीर क्या कहता है, और आचरण को किससे हमारा बिगड़, इस इस चीज़ को हमने अपनाया तो हमारा आचार जो है वो बिगड़ जाएगा। इसलिए ये व्याख्या ठीक नहीं है, ये वेद का अर्थ इन्होंने ठीक नहीं किया, इससे हमारा आचरण बहुत सुधर जाएगा, इसलिए ये वेद का अर्थ ठीक किया है। तो आचरण में भी देखना चाहिए इसको। तो उन्होंने कहा कि चार चीज़ें देखेंगे तब आप धर्म को परख सकेंगे, जब ये चार चीज़ें नहीं देखेंगे तो आपको धर्म का ज्ञान नहीं होगा बिल्कुल।
तो धर्म बड़ा गहरा है। अब धर्म की परिभाषा भी बड़ी गहरी गहरी दी है लोगों ने, लेकिन दो परिभाषाएँ जो हैं, प्रचलित परिभाषाएँ, जिसको बहुत ज़्यादा कॉमनली यूज़ की जाती हैं, वो दो परिभाषाएँ हैं। पहली परिभाषा तो है वैशेषिक सूत्रों में। कणाद ने वैशेषिक सूत्र लिखे हैं, उसमें दिया है यतो अभ्युदय निश्चय सिद्धि सा धर्मा। धर्म रिलीजन नहीं है, जिस चीज़ से निश्रेयस और अभ्यु अभ्युदय। अभ्युदय का मतलब होता है अभितम उदय, हर तरह से हमारा प्रोग्रेस होनी चाहिए। सोशल प्रोग्रेस भी हो, पॉलिटिकल प्रोग्रेस भी हो, इकोनॉमिक प्रोग्रेस भी हो। तो ऐसी चीज़ जिससे सब चीज़ में प्रोग्रेस हो, पहली चीज़ तो ये। और इस प्रोग्रेस के साथ साथ निश्रेयस, आत्मा का पतन ना हो। एक वैश्या जो है वो बड़ा आडंबर खड़ा करती है कि उससे ज़्यादा सुंदर कोई चीज़ नहीं है दुनिया के अंदर। फिर वो पैसा इकट्ठा करती है, इतना पैसा इकट्ठा करती है कि लखपति बन जाती है, लेकिन क्या करती है, आत्मा का पतन हो जाता है। तो हमने संसार के अंदर प्रगति तो करनी है हर तरह की। अभी अभ्युदय जब नहीं होगा, भूखे आदमियों को क्या आप प्रगति वो सिखाओगे? ज़मीर की आवाज़ कि जी ज़मीर ये कह रहा है कि ये काम ख़राब है, तो भुभुक्षम की न किम न करम करोति पापम। जो आदमी भूखा है वो कौन सा पाप नहीं करेगा अपनी भूख को सच। इसलिए पहले कहा निश अभ्युदय, यानी हर तरह से प्रोग्रेस करो, कोई आदमी भूखा ना रहे, कोई आदमी नंगा ना रहे, कोई आदमी अज्ञानी ना रहे। तो पहले निश्रेयस करना चाहिए और उसके बाद फिर देखो आत्मा का पतन नहीं होना चाहिए। आत्मा का ब्रह्म से यानी मोक्ष की प्राप्ति में बाधा नहीं पड़नी, तो वो धर्म है। ये धर्म की दो एक परिभाषा दे दी। अब जो इस सूत्र के हिसाब से काम करेगा वही धर्म को पहचान सकता है। अभ्युदय और निश्रेयस जिससे सिद्धि होती हो वही धर्म है, जिससे इनकी सिद्धि नहीं हो सकती वो धर्म नहीं है। दूसरे ने फिर धर्म की परिभाषा दी, उसने कहा कि धर्म की परिभाषा यह है, धारणा धर्म इत्याहुर धर्मो उद्धार्यते प्रजा। धर्म के अंदर धारण करने की शक्ति है, धर्म सस्टेन करता है, टूटने से बचाता है, मरने से बचाता है, विखंडन होने से बचाता है। तो जिस चूँकि ये इसके अंदर शक्ति है, इसलिए हम धर्म को धार्यते प्रजा, समाज को धारण करने वाला धर्म है। जो समाज को बचा सकता है हर तरह की कठिनाइयों से, जो समाज को बचा सकता है हर तरह की गिरावट से, हर तरह के पतन से, वो धर्म है। तो धारणा धर्म इत्याहुर, धर्म के अंदर ये, धर्म में ये शक्ति है कि समाज को पतन से बचा सकता है। इसलिए धर्मो धार्यते प्रजा, इसलिए सारी प्रजा को जो धारण कर सकता है, सारी प्रजा को जो सस्टेन कर सकता है, सारी प्रजा को जो पतन होने से बचा सकता है, वही धर्म है। मनु ने और इसमें संशोधन कर दिया। मनु ने कहा परित्यजेद अर्थ कामऊ यो स्याताम धर्म वर्जितः धर्मम चाप्यपि असुकोदरकम लोक विकृष्टम एव च। धर्म की कसौटी क्या है, धर्म की पहचान क्या है? पहले तो उन्होंने कहा कि परित्यजेद अर्थ काम हो, ऐसा पैसा और काम वासना, सेक्स का सेटिस्फैक्शन, उसको फौरन त्याग दो जो सोशल लॉज के अगेंस्ट है, धर्म के अगेंस्ट है। जो सोशल लॉज को तोड़ करके धर्म पैसा इकट्ठा किया है वो स्कैंडल है, वो कोई घोटाला है, वो पैसा उधर नहीं हो सकता। तो पहली चीज़ ये है कि जो सोशल लॉज के खिलाफ है, जो सोसाइटी को तोड़ रहा है, तो पहली चीज़ तो ये है कि जो अर्थ और इसी तरह से सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन, अगर हम सोशल लॉ को तोड़ करके सेक्स को सेटिस्फाई कर रहे हैं तो वो धर्म नहीं हो सकता, तुरंत त्याग देना चाहिए। तो परित्यजेद अर्थ काम स्यात् जो याता जो स्याताम धर्म वर्जिता, जिसको धर्म ने, मॉरल लॉ ने, नैतिक लॉ ने जिसको वर्जित कर रखा है, उस धर्म को और अर्थ को तुरंत त्याग दो। लेकिन धर्मम चाप्य, उस धर्म को भी त्याग दो। वो किसी ने पाखंड फैला रखा है धर्म के नाम पर। बहुत सारे लोग धर्म के नाम पर पाखंड पाखंड फैला देते हैं। तो कहते हैं वो धर्म नहीं हो सकता, पाखंड होगा। कौन सा? असुकोदरकम, जो समाज के अंदर असुख फैला रहा है, समाज की हैप्पीनेस को कम कर रहा है। समाज धर्म तो वो है जो समाज की हैप्पीनेस बढ़ाए। तो जो चीज़ धर्म समाज की हैप्पीनेस को कम करती है वो धर्म नहीं हो सकती, पाखंड हो सकती है, धोखा हो सकता है। कोई आपको धोखा दे करके कह रहा है कि धर्म है, उसे उस चीज़ को छोड़ दो, वो धर्म नहीं है। और दूसरा लोक विकृष्टम, लोक के अंदर, समाज के अंदर विकृतियां पैदा करता हो, जो लोक के अंदर विकृतियां पैदा कर रहा है वो धर्म नहीं हो सकता, उसको त्याग दो, उसको पाखंड कह दो कि ये पाखंड है, धर्म के नाम से प्रचार कर रहा है। इसका हम उदाहरण ये देते हैं कि एक आदमी ने मरते समय अपने बच्चों को बुलाया, कहने लगे बेटा मैं तुम्हें अंतिम उपदेश देना चाहता हूँ, अपने धर्म को मत छोड़ना तुम। तो कहने लगे पापा हमें धर्म के बारे में बताओ तो सही, आपने कभी बताया नहीं, हम तो रोटी खाते रहे, पानी पीते रहे। कहने लगे देखो मैंने जुआ भी खेला, मैं वैश्या के घर भी गया, मैंने मुर्गे भी खाए, मैंने बकरे का मांस भी खाया, एक जगह मैंने गऊ का मांस भी खा लिया था कहीं पर, मैंने सारे काम किए, वैश्यावृत्ति भी की, सारे काम किए, लेकिन मैंने किसी दलित के किसी मोची के, किसी वाल्मीकि के हाथ का पानी नहीं पिया, क्योंकि ये हमारे ब्राह्मण धर्म के खिलाफ है। बेटे कहने लगे, महाराज, ये मनु कह रहा है कि जो समाज के अंदर विकृति पैदा करता है वो धर्म हो ही नहीं सकता। ये पाखंड है, आप हमें पाखंड सिखा रहे हो, धर्म नहीं है। धर्म वो है जो समाज में विकृति पैदा ना करे। धर्म वो है जो समाज के अंदर सुख को घटाए नहीं, सुख को बढ़ा दे। तो ये तीन परिभाषाएँ, तीन कसौटियाँ धर्म की हमारे बड़े बड़े लोगों ने दी हैं। अब इसी को लेकर के सारा धर्म चल रहा है हमारा, और धर्म जो है वो उसको हम रिलीजन से बिल्कुल अलग कर सकते हैं अगर हमको। तो धर्म is a social, धर्म वो सोशल लॉ है जो समाज को टूटने से, विकृत होने से, विखंडन होने से, समाज को पतन होने से बचाते हैं। उन लॉ को हम कह सकते हैं ये धर्म है। धर्म का रिलीजन से कोई संबंध नहीं। ऐसे लॉ जो समाज को तोड़ने वाले हों वो धर्म नहीं हो सकते। ऐसे लॉ जिससे समाज में पतन आता हो वो धर्म नहीं हो सकते। ऐसे लॉ जिससे समाज की हैप्पीनेस घटती हो धर्म नहीं हो सकते। इसलिए समाज जो है वो साध्य है, धर्म उसका साधन है। समाज न टूटने पाए, सपान विखंडन न होने पाए, भारत ने यही रखा। उन्होंने कहा कि धर्म को आधार लो तो हमारी संस्कृति कभी नहीं टूटेगी, और जो चीज़ धर्म से हट जाएगी हम उसे निकाल देंगे, चेंज कर देंगे कि इसे चेंज कर दो, ये हमारा नहीं है। हर ज़माने में लोगों ने चेंज किया है, कभी दयानंद आ गए, कभी कोई आ गए, उन्होंने वो चीज़ें निकाल दी जो समाज में विकार पैदा कर रही थीं या समाज के सुख को घटा रही थीं। तो इसलिए हम उस चीज़ को निकाल के फेंक देते हैं कि ये धर्म नहीं हो, चाहे रिलीजन पुराण चाहे कुछ भी कहते रहो, लेकिन हम कहेंगे धर्म की परिभाषा ये है कि जो समाज को विकृत होने से बचाता है, समाज में हैप्पीनेस बढ़ाता है, समाज को संरक्षित करता है, धारण करता है, वही धर्म है। जो इन इनसे बचा, इनसे बच नहीं बचता वो धर्म नहीं हो सकता। ये धर्म की परिभाषा हमारे यहाँ नैतिकता में दी है। ये रिलीजन वाली परिभाषा से बिल्कुल अलग है। वो पुराणों से आती है कि ये मत खाओ जी, ये मत पियो जी, ये मत करो जी। ये सारी चीज़ें पुराणों की हैं, वो रिलीजन की हैं, उनका नैतिकता से कोई संबंध नहीं है। तो इसको हम कहते हैं चार पुरुषार्थों में सारी नैतिकता हमारी आती है। पहला पुरुषार्थ धर्म है। धर्म को अगर अच्छी तरह हमने समझ लिया तो समझ लो कि हम बहुत बड़े धर्मात्मा आदमी हो गए कि धर्म वो है मेरे से कोई भी काम ऐसा ना हो जो समाज को तोड़ने वाला हो, एक भी कदम मेरा ऐसा ना उठा हो जिससे समाज में विकार उत्पन्न होते हों, एक भी काम मेरा ऐसा ना होता हो जिससे समाज का विखंडन होता हो, समाज टूटता हो।
तो मैं फिर धर्मात्मा कहलाऊँगा। का विखंडन हो रहा है, समाज का पतन हो रहा है, समाज के अंदर विकार पैदा हो रहे हैं तो चाहे मैं कितनी माला जपूं, कितना ही तिलक लगाऊं, धर्म नहीं हो। उसको हम धर्म हम ये नहीं कह सकते कि धर्मात्मा आदमी है। तो धर्म की परिभाषा ये है। अब हमारे यहाँ चार पुरुषार्थों में सबसे आधार को धर्म रखा कि धर्म सारे पुरुषार्थों का आधार है। वैल्यूज़ ऑफ लाइफ आदमी संसार में जो आया है, पुरुष जो संसार में आया है, पुरुष के लिए अर्थ निरर्थक नहीं बल्कि आर्थक, सार्थक चीज़ क्या है उसके उसके जीवन को मीनिंगफुल बनाने वाली चीज़ें क्या है, उसको हम पुरुषार्थ कहते हैं। तो पुरुषार्थ में सबसे पहला धर्म है। दूसरा पुरुषार्थ रखा है इन्होंने अर्थ। हमारे यहाँ दारिद्र्य को कभी भी धर्म नहीं माना गया। हम कहें जी एक आदमी है चीथड़े पहने रहता है, कभी अच्छे कपड़े नहीं पहनता, वो कहता है कोई क्या है इसमें रखा हुआ है, फटा हुआ पजामा पहना रहता है, लेकिन मंदिर में खूब घंटियाँ बजाता है। तो हमने कहा कि दारिद्र्य धर्म नहीं है, दारिद्र्य तो अधर्म का लक्षण है। जहाँ धर्म होगा वहाँ संपन्नता होगी, जहाँ धर्म नहीं है वहाँ दारिद्र्य आएगा। तो इसलिए धर्म में क्या है, अर्थ, अर्थ की बहुत ज़रूरत है। अब पाबंदी तो लगा दी परिषण, उसमें जब परि, उसकी परिभाषा दी कि वो अर्थ जो धर्म के खिलाफ, सोशल लॉ के खिलाफ कमाया जाए उसको त्याग दो, धर्म के अनुसार अर्थ खूब कमाओ। तो हमारे यहाँ चाणक्य ने कहा कि हे आर्यो, सौ हाथों से कमाओ और हज़ार हाथों से जो जिसका हक बनता है उसको दे दो। पैसा जमा मत करो। पैसा कौन जमा करता है? सांप जो है कुंडली मार के बैठता है। तो कहता है कमाने के लिए कोई पाबंदी नहीं है, दो हाथ की बजाय सौ हाथों से कमाओ, खूब कमाओ जितना कमाया जा सके, लेकिन उसको अपने पास रखो। जिसका जो अधिकार बनता है, माँ का इतना अधिकार है, बहन का इतना अधिकार है, बेटे का इतना अधिकार है, राज्य का इतना अधिकार है इनकम टैक्स देने के लिए, इसका इतना अधिकार है। जिसका जो अधिकार बनता है वो अपने आप बांट दो इसको कि ये मैंने इतना धन कमाया है, ये इसको दे रहा हूँ। ये अर्थ की ये गति है सबसे बड़ी। और महाभारत में तो कह दिया कि जिनके पास अर्थ नहीं है वो किसी धर्म का पालन नहीं कर सकते। सबसे छोटा धर्म है माँ बाप की सेवा करना। वो माँ बाप की सेवा भी नहीं कर सकते जिनके पास पैसा नहीं है। इसलिए अर्थ कमाओ और अर्थ से धर्म का पालन करो। अर्थ को किसी अधर्म के काम में मत लगाओ जो सोसाइटी को नुकसान पहुंचाने वाला हो। अर्थ से क्या करो कि जो मॉरल काम है उनमें लगाओ अर्थ को। तो अर्थ खूब कमाओ। और जिसके पास अर्थ नहीं है उसके लिए क्या है कि उसके सारे परिश्रम इस तरह व्यर्थ व्यर्थ हो जाते हैं, जैसे जाड़ों की चांदनी और गर्मियों की धूप व्यर्थ हो जाती है, कोई लाभ नहीं उठाता उनका। जिसके पास पैसा ही नहीं है वो उसका हर कर्म व्यर्थ हो जाएगा। कोई भी प्लानिंग बना के चले कहाँ पैसा ही नहीं है तो कैसे व्यर्थ हो जाएंगे। जाड़ों की चांदनी में कोई जाके बैठता नहीं, चंद्रमा खूब खिला हुआ है, लेकिन कोई आदमी जाके नहीं बैठेगा। तो जैसे जाड़ों की चांदनी व्यर्थ जाती है और गर्मियों की धूप में कोई जाके नहीं बैठता तो ऐसे ही जिस आदमी के पास अर्थ नहीं है, उसके सारे परिश्रम ऐसे ही व्यर्थ हो जाते हैं। इसलिए हम जिसका अर्थ छीनते हैं, क्या करते हैं? उसका काम ये करेंगे, तालाब में से जल निकाल लिया तो कोई पक्षी नहीं आएगा वहाँ। तो जैसे तालाब में से आप जल निकाल लेते हो, ऐसे आदमी का अर्थ छीनना। किसी आदमी को अर्थविहीन करोगे तो इसका मतलब वो आदमी किसी धर्म का पालन करने योग्य नहीं रहेगा। इसलिए आदमी को अर्थ कमाने दो, अर्थ बहुत ज़रूरी है आदमी को धर्म का पालन करने के लिए। इसके लिए महाभारत में भी बहुत लिखा है, चाणक्य ने बहुत लिखा है कि अर्थ कैसे कैसे कमाओ और कैसे कैसे उसको खर्च करो। चाणक्य ने जो लॉ दिया है, बड़ा मुश्किल है वो, किसका कितना हिस्सा बनता है कैसे तय करेंगे। माँ का जैसे मैंने एक हज़ार रुपये कमाए तो माँ का कितना हिस्सा है, बीवी कहेगी नहीं मेरा मुझे ज़्यादा हिस्सा है, मुझे ज़्यादा दो, माँ को कम दो। तो ये भी तय करना आदमी के, जो आदमी धर्मात्मा है वो ठीक तय करेगा, जस्टिस करेगा सबके साथ कि बेटे का इतना अधिकार बनता है तो बेटे को मिलना चाहिए। संतुष्टि हो, अगर संतोष नहीं है तो वहाँ गड़बड़ हो जाएगी, कुछ ना कुछ झगड़े हो जाएंगे, धर्म समाप्त हो जाएगा। तो ये जो छोटी सी बात इन्होंने लिख दी चाणक्य ने कि सौ हाथों से कमाओ, हज़ार हाथों से, जो जिसका अधिकार बनता है उसको दो, ये वही तय कर सकता है जिसके अंदर धर्मात्मा वृद्धि है कि किसका क्या अधिकार बनता है वो उसको मैं दूँ। तो ये अर्थ का, अर्थ की गति यही है कि अर्थ को खूब कमाओ, बिना अर्थ के जिनके पास अर्थ नहीं होता वो कभी भी कोई धर्म पालन कर ही नहीं सकते ज़िंदगी के अंदर। तो इसलिए अर्थ से ही धर्म का पालन होगा। अब आ गया हमारे पास तीसरी चीज़, वो है काम। काम भी एक वैल्यू ऑफ लाइफ है। भगवान ने कहा कि पहले जो सृष्टि होती थी वो मानसिक होती थी, मन की कल्पना से पैदा कर दिया आदमी। तो ऐसी सृष्टि, ऐसी प्रजा इस पृथ्वी को भर नहीं सकती। एक या दो बच्चा पैदा हो जाएगा मानसिक। तो उन्होंने प्रजापति पैदा किए, उनसे कहा कि सेक्सुअल प्रजा पैदा करो, काम द्वारा सृष्टि पैदा करो और इस पृथ्वी को भर दो, आच्छादित कर दो, कहीं जगह खाली नहीं रहनी चाहिए। तो काम जीवन का मूल्य है, लेकिन काम का प्रयोग सृष्टि की उत्पत्ति के लिए होना चाहिए, अपने वासना की पूरी के लिए, के लिए नहीं होना चाहिए। इसलिए कह दिया कि काम वही है जो सोशल लॉज को किसी तरह से भंग ना करे। ऐसा काम सेक्स को ऐसे, ऐसे सेटिस्फाई कर, करो कि सोशल लॉ या सोशल डिसिप्लिन या सोसाइटी के अंदर कोई विकार ना पैदा हो। अब अगर आप कहीं छुप करके सेक्स एंजॉय कर लेते हैं और सोसाइटी पर उसका कोई असर नहीं पड़ता तो किसी को पता ही नहीं लगेगा कि भाई आपने गलत काम किया, सही काम किया। लेकिन अगर थोड़ा सा भी पता लग गया तो ये होगा कि यहाँ गलत विकार आ गया सारा का सारा। तो विकृति समाज में नहीं सब नहीं आने चाहिए। काम की सृष्टि ज़रूर पैदा करो। और यहाँ से, यहाँ तक कह दिया है उन्होंने प्रजापति को कि इतनी सृष्टि पैदा करो कि पृथ्वी को भर दो। तो एक, दो, चार, छः जितने बच्चे पैदा कर सकते हो, कोई पाबंदी नहीं है अपनी शक्ति के हिसाब से। लेकिन हमारी काम इच्छा की संतुष्टि इसलिए होनी चाहिए कि मेरा जो है सुपिपला औषधियो भवंतु, मैं जो बीज बो रहा हूँ इसको ये फलित हो, इसका फल मिले, यानी इससे कोई सृष्टि पैदा हो। मैंने वासना के लिए काम संतुष्ट नहीं किया। तो आदमी जो है काम की संतुष्टि करेगा प्रजाओं को पैदा करने के लिए। तो ये एक अर्थ और काम भी जीवन के पुरुषार्थ हैं। अब अंतिम हमारे पास जो चीज़ आती है वो आती है मोक्ष। इसको कहते हैं हम परम पुरुषार्थ। आदमी किसी भी और रिलीजन में इतनी स्वतंत्रता नहीं है आदमी को, हमारे रिलीजन में है कि आदमी उन्नति करते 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 देवत्व को प्राप्त करेगा, देवता बन जाएगा, फिर और अच्छे काम करेगा तो देवत्व से भी ऊपर उठ जाएगा और अंत में वो अनंत में ब्रह्म में लीन हो जाएगा। आदमी ब्रह्म बन जाए, अगर किसी मुसलमान को कहोगे तो सिर काट देगा कि ये काफिर है, क्योंकि ये खुदाई का दावा कर रहा है कि मैं खुदा बन सकता हूँ। लेकिन हमारे यहाँ ये है कि ऊपर उठो और ऊपर उठो, आप आदमी हो, इंसान हो तो और ऊपर उठो, देवता बनने की कोशिश करो, देवत्व आपके अंदर आ जाए। देवता बन गए तो उसके बाद और ऊपर उठो, इतने ऊपर उठो कि आप अनंत में लीन हो जाओ। जब आप अनंत बन जाओगे सारी सीमाएं टूट जाएंगी। बंधन क्या है? परिसीमन, यही बंधन है। अपने ऊपर सीमा लगाना यही हमारा सबसे बड़ा बंधन है। तो मोक्ष क्या है? बंधनों को तोड़ना और फ्रीडम प्राप्त करना। मैं पाश में बंधा हुआ नहीं हूँ, पाश में बंधा हुआ पशु होता है, उसको पशु कहते हैं, वो बंधनों में बंधा हुआ है। लेकिन मैं इन बंधनों को सबको तोड़ना चाहता हूँ, मैं बंधनों से ऊपर उठना चाहता हूँ, क्योंकि मेरी आत्मा फ्री है और इस फ्रीडम को प्राप्त करने के लिए मैं अनंत बनना चाहता हूँ। मैं अनंत बन जाऊँ, किस मैं अनलिमिटेड बन जाऊँ, कोई सीमा मेरे ऊपर ना। तो परिसम, परिसीमन ये जो है ये दुख का कारण है। जितनी सीमा आदमी अपने ऊपर लगाएगा, जितनी लिमिटेशन आदमी अपने ऊपर लगाएगा, उतना ही वो दुखी ज़्यादा होगा, दुनिया के अंदर सुखी नहीं हो सकता। और जितना वो उन बंधनों को तोड़ता चला जाएगा, उतना ही वो सुख का कारण बनता चला जाएगा। तो हमारे जीवन का लक्ष्य है परम सुख प्राप्त करना, ऐसा सुख जो कभी कम ना हो।
रोटी खाने का सुख है, दो घंटे बाद ख़त्म हो जाएगा, फिर से हमें भूख लगेगी। तो ऐसा सुख प्राप्त करो जो अनंत सुख हो, इसके लिए कोशिश करो। ये कहलाता है मोक्ष। मोक्ष की कामना अनंत में लीन होने की, अनंत बन जाना, लीन नहीं बल्कि हम अनंत बन जाएं किसी तरह से, हम ही अनंत हो जाएं, इन्फिनिट हो जाएं, कोई बंधन हमारे ऊपर ना रहे, कोई परिसीमन ना रहे। कोई भी सीमा रह गई तो इसका मतलब लिमिटेशन अगर कोई रह गई तो दुख का कारण होगा वही, और हम दुखों से ऊपर उठना चाहते हैं। तो दुखों की आत्यंतिक निवृत्ति इज मोक्ष। दुखों का दुखों का हमेशा के लिए समाप्त हो जाना, यही मोक्ष की स्थिति है। कभी भी मैं दोबारा दुख का शिकार न बनूं, जब उस स्थिति को पहुंच जाऊंगा तो वो मोक्ष की स्थिति है। उस स्थिति को प्राप्त करने के लिए हमारे यहाँ बहुत सारे साधन दिए हैं मोक्ष की प्राप्ति करने के लिए। तो मोक्ष कैसे प्राप्त होगा, इसके लिए दो रास्ते बताए हैं हमें हमारे यहाँ ऋषियों ने दो रास्ते बताए हैं। पहला रास्ता तो है निवृत्ति मार्ग। निवृत्ति मार्ग का मतलब ये है कि सब चीज़ से अलग हो जाओ, निवृत्त हो जाओ। और निवृत्ति हो जाओ क्योंकि उन्होंने कहा कि दुनिया तो कीचड़ दलदल है, इस दलदल में क्या है, संकुल, मकर, उरग, झश जाति, चार चीज़ें हैं इसमें दुनिया में। पहले तो ये कि संकुल है, इसको समझना बड़ा मुश्किल है। आज एक आदमी मेरा दोस्त बना हुआ है, कल वो मेरे गले में, मेरे कमर में छुरा घोंप देता है। आज एक आदमी जो है वो बहुत बढ़िया काम कर रहा है, कल पता लगा कि उस आदमी ने दुष्कर्म कर दिया किसी महिला के साथ। तो हम ध्यान नहीं आता, अरे इतना बड़ा, इतना अच्छा आदमी, इतना बड़ा आदमी, उसने ऐसे कैसे कर दिया। तो इस दुनिया को समझना बड़ा मुश्किल है। पायो नहीं कछु पार जगत में, बड़े बड़े साधु और सन्यासी हार गए मन मार जगत में। बड़े बड़े साधु सन्यासी इस दुनिया को समझने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये समझ में नहीं आ रही। तो पहली चीज़ है संकुल। ये दुनिया बड़ी संकुल है, इसको समझने की कोशिश करो। और ये समझ में नहीं आएगी तो क्या हुआ, हार गए मन मार जगत में। संसार में ही डूब के रह जाओगे, इसकी दलदल में फंस के रह जाओगे, निकल नहीं पाओगे। तो पहली चीज़ इसमें है संकुल। फिर है मकर। इस संसार के अंदर मगरमच्छ बहुत हैं, एक दूसरे की टांग खींचने वाले।
किसी आदमी को ऊपर उठते हुए देख करके दूसरा प्रसन्न नहीं होता। तो उन मकरों से कैसे मुक्त हो गए आप? उन मकरों में फंस गए, वो आपको ऊपर उठने नहीं देंगे। वो तो आपके तरह तरह के प्रलोभन दे करके आपको पतन कराएँगे। आजकल तो हनी ट्रैप खूब चल रहा है। आज कल के अखबार में था, वो फंसा रहे हैं किस तरह लोगों को बुला लेते हैं और फंसा लेते हैं उनको। तो ये मकर जो हैं, इनसे बचना बड़ा मुश्किल है। तो संकुल मकर उरग डंक मारने वाले, पता नहीं कौन मेरे डंक मार दे, मैं अच्छा खासा हूँ लेकिन मेरा दोस्त ही मेरे डंक मार दे, ओहो तुझसे ये उम्मीद नहीं थी। एंटोनी ने जूलियस सीजर को छुरा मार दिया, उसका दोस्त था। तो ये जो सांप की तरह डंक मारने वाले लोग हैं इस संसार में बहुत हैं, उनसे कैसे बचोगे? और फिर उससे बच गए तो क्या है, झस जाति, मछलियों की दुर्गंध भरी पड़ी है इस दुनिया में। वासनाओं की दुर्गंध इतनी है, इस वासना को जीतना बड़ा मुश्किल है। वासना पर नियंत्रण पड़ना, तो इस पर पाबंदी लगाने के लिए, मोक्ष को प्राप्त करने के लिए इस दुनिया को त्यागना पड़ेगा। निवृत्ति मार्ग वाले कहते हैं त्याग जो है उसी से मोक्ष मिलेगा। त्यागो, और त्यागने में क्या काम करो? वैसे तो हर चीज़ त्यागो, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें कि सब चीज़ त्याग दो, ये कर दो। और भगवान महावीर ने तो वस्त्र भी त्याग दिए थे, कपड़े भी त्याग दिए थे कि कपड़ों का मोह भी जो है आदमी को कि ये कपड़े मेरे बर, जब एक बार कपड़े पहनेगा तो लगेगा अच्छे होने चाहिए, धुले हुए होने चाहिए, तो ये भी आदमी को कुछ ना कुछ नीचे की तरफ ले जाएंगे। तो दुनिया के हर मोह को त्यागने की कोशिश करो, त्याग से ही मोक्ष मिलेगा। ये बंधन आपके जब ही टूटेंगे जब आप त्यागते जाओगे। तो उन्होंने तीन चीज़ें बताई कि तीन चीज़ें बड़ी महत्वपूर्ण है, उनको त्याग करना बहुत ज़रूरी है अगर आप चाहते हो कि मोक्ष प्राप्त करना। पहली चीज़ उन्होंने बताई पुत्रेषणा, पुत्रों से ईषणा, पुत्रों की कामना, पुत्र पैदा करूं उनसे वो मेरी सेवा करेंगे, ये करेंगे। अगर आप पुत्र पैदा करोगे तो आपके मन में ईषणा ज़रूर आएगी और आप लोगों से कहोगे मैंने पुत्र को पाला, ये मेरी सेवा नहीं कर रहा, रोज़ झगड़े होंगे इस बात पे। तो इसलिए पुत्र पैदा ही मत करो। पुत्रेषणा आपके मन में नहीं आनी चाहिए। मैं पुत्र पैदा ही नहीं करूँगा, क्योंकि पुत्र पैदा किए तो फिर ईषणा आ जाएगी। एक पुत्र पैदा करूँ, ये पुत्र निकम्मा निकल गया तो दूसरे से के पास जाऊँ, वो भी निकल गया तो तीसरे के पास जाऊँ, और सब जगह धक्के खा लिए तो मैं अपने धक्के खा करके फिर संसार के अंदर भटकता फिरूँ। तो ना पुत्र पैदा होंगे और ना संसार के बंधन में हम फंसेंगे। तो पहली चीज़ क्या त्यागो? पुत्रेषणा। पुत्र नहीं होने चाहिए। पुत्र पैदा ही मत करो, नहीं तो ईषणा हो जाएगी, मोह हो जाएगा उनसे। और ये चीज़ जो है सबसे बड़ी किसने कही है? आज के युग में। कार्ल मार्क्स जो कम्युनिज्म का सबसे बड़ा, होली फैमिली, जो फैमिली बना करके रहते हैं, वो अपनी फैमिली के लिए हर तरह की बुराई करते हैं कि मेरी फैमिली में पैसा आ जाए तो स्कैंडल भी करते हैं, चोरी भी करते हैं, बदमाशी भी करते हैं। मेरा बच्चा जो है वो आईएएस बन जाए तो नकल भी करवाते हैं, सब कुछ करते हैं। इसलिए उसने कहा कि फैमिली को त्यागो। अगर आपने सोसाइटी का कल्याण करना है तो फैमिली को त्याग दो। फैमिली का मोह जब तक रहेगा आप करप्शन करते रहोगे, सोसाइटी को लूटते रहोगे। तो हमारे यहाँ पहले ही लोगों ने कहा कि आपको पुत्रेषणा त्यागनी पड़ेगी, घर बार त्यागना पड़ेगा। दूसरी चीज़ उन्होंने कही वित्तेषणा। पैसा अगर आपके हाथ में आता है तो आपको लालच होगा, अरे कल आज तो चार ही रुपये आए, कल दस रुपये आने चाहिए। तो जब वित्तेषणा आ जाती है, वित्त आ जाता है, तो बड़े बड़े आदमी पतन हो जाते हैं। हमारी कथा में चढ़ावा कम चढ़ा, अरे भाई तुम तो मोक्ष कामी हो, तुम तो संन्यासी हो, त्यागी हो, और फिर ये कह रहे हो कि हमारी कथा के अंदर पैसे कम चढ़े, तो वित्तेषणा आ गई है आपके अंदर, पैसों की लालसा। अगर आप पैसों का एक बार भी पैसों को छू लिया आपने तो वित्तेषणा आ जाएगी, और पैसे मिले और धन मिले, तो इसलिए पैसों को त्यागो, वित्त को बिल्कुल छुए ही मत, सोने को बिल्कुल छुए ही मत, वित्तेषणा आपके मन में आएगी। तो ये वित्तेषणा पतन का कारण बना देती है आदमी को। और तीसरी चीज़ जो है जिसको त्यागना बड़ा मुश्किल है, वो है लोकेषणा। दुनिया के अंदर मुझे फेम मिलनी चाहिए, मैं जो काम कर रहा हूँ मेरा काम अखबारों में छपना चाहिए। ये आदमी की आत्मा का भी पतन कर देता है। ये राजनीतिक लोगों में आपने देखा होगा कि एक आदमी सफाई अभियान पे गए, वहाँ देर हो गई थी <clears throat> तो जल्दी जल्दी पहुँचे, सफाई अभियान शुरू हो गया था, तो उन्होंने जल्दी से एक झाड़ू उठाई और फोटो वाले को बुलाया जल्दी से, और सफाई का काम। अगले दिन जब फोटो छपी तो झाड़ू ऊपर को थी, डंडा नीचे को था फोटो। कि लोकेशना अखबार में छपने, लोकेशना पतन का कारण है। इस लोकेशना से बचने के लिए आदमी बहुत काम करते हैं। और जिनमें लोकेशना नहीं है वो क्या करते हैं कि एक पंखा भी स्कूल को दान किया तो तीनों पंखड़ियों पर मेरे बाप का नाम लिखवा दो, लोकेशना।
जमशेद जी टाटा, जिन्होंने टाटा वंश चलाया, यहाँ सबसे बड़ा हिंदुस्तान के अंदर, उनके पास एक आदमी आया कि जी टीबी का अस्पताल बन रहा है कराची में, उसके लिए हम पैसा इकट्ठा कर रहे हैं। कहते कितना पैसा इकट्ठा कर रहे हो? कहते एक एक हज़ार रुपया, जो एक हज़ार रुपया देगा उसके नाम का हम पत्थर लगा देंगे वहाँ। तो हम शुल्क इकट्ठा करते, फिर एक हज़ार बहुत होता था उस ज़माने में, एक रुपये का घी आता था एक किलो, तो एक हज़ार तो बहुत होता था। तो कहने लगे जो एक हज़ार रुपया दान देगा हम उसका पत्थर लगवा देंगे। तो उसमें उन्होंने लिख दिया कि नौ सौ निन्यानवे रुपये इनको दे दिए जाएं। उनका मुनीम आया उठ करके, सर ये नौ सौ निन्यानवे आपने लिखे हैं, एक, एक हज़ार कर दो तो आपके नाम। कहते भाई मैं अस्पताल बनाने के लिए दान दे रहा हूँ, अपना नाम छपवाने के लिए नाम दान नहीं दे रहा। ये नाम की इच्छा तो मुझे पतित कर देगी, फिर मैं कहूँगा एक ही पत्थर क्यों लगे मेरे नाम का, एक और मेरे लड़के का भी लगे, एक मेरी पत्नी के नाम का भी लगे। तो ये जो लोकेशना है, ये सारे के सारे जितने पुण्य हैं उनको अनल दाह, जैसे अग्नि जला देती है सबको, ये पुण्य के काम सबको जला देते हैं कि थोड़ा सा भी आप काम करके आए तो ये हो जाएगा कि अखबार में मेरा पोस्टर मेरे लगने चाहिए बड़े बड़े, इन्होंने चार आदमियों को खाना खिलाया आज भूखे आदमियों को, अरे तुमने खाना खिलाया तो इसको पोस्टर लगवाने की क्या ज़रूरत है। तो लोकेशना भी पतन का कारण है, लोकेशना त्यागो। तो जब ये तीन चीज़ें त्याग दोगे तो आप बंधनों से मुक्त हो जाओगे, संसार के बंधनों से। और इस संसार के बंधनों को लेकर के शंकराचार्य ने यही चीज़ें लिखी हैं। और उनका पहली चीज़ क्या है? सत्यासत्य वस्तु विवेक। भले और बुरे में पहचान करो कौन सी चीज़ हमेशा रहने वाली है और कौन सी चीज़ नष्ट होने वाली है। अगर आप मोक्ष चाहते हो तो पहले ये अपने अंदर गुण पैदा करो। फेम दुनिया में मेरी बहुत दिनों तक रहने वाली है, पैसा इतने दिनों तक नहीं रहने वाला, तो मैं ये कोशिश करूं कि नाम को काल नहीं खाएगा, तो नाम की कोशिश करूं, फिर नाम से भी ऊपर उठा कोई चीज़। तो इसलिए पहली चीज़ ये है कि सत्य असत्य विवेक पैदा करो। दूसरी चीज़, इस संसार में और स्वर्ग में भोग की इच्छा बिल्कुल त्याग दो। मुझे बढ़िया भोजन मिलना चाहिए, बढ़िया कपड़े मिलने चाहिए, और स्वर्ग में भी मैं जाऊं तो स्वर्ग में भी बड़े बड़े सुगंधित चीज़ें मिलनी चाहिए, अप्सराएं मिलनी चाहिए। तो वहाँ भी भोग की इच्छा त्याग दो और यहाँ भी भोग की इच्छा त्याग दो। भोग मेरे जीवन में कुछ नहीं होना चाहिए, जैसा मिल गया वैसा खा लिया, जैसा जगह मिल गई सोने के लिए वैसे सो लिए, अपना जो जीवन का काम है वो चलाओ। दूसरी काम ये करो। फिर संपदाएं इकट्ठी करो, सर्दी और गर्मी सहने की इच्छा पे अपने अंदर संपदा पैदा करो कि सर्दी और गर्मी को सह सकूं, बड़ी तपस्या करना, इसको कहते हैं तप। तप की इच्छा पैदा करो, करो अपने अंदर। फिर उपरेति पैदा करो, यानी अच्छी से अच्छी चीज़ भी आपके सामने आ रही है तो आप देखो कि मेरे, मेरे लिए इसका कोई उपयोग नहीं, तो ये इच्छा भी आपके अंदर आनी चाहिए। बढ़िया से बढ़िया चीज़ पेश कर। आदमियों को गिराने के लिए इंद्र यही करता था, <clears throat> अप्सराएं भेज देता था, कि इसकी तपस्या गिर जाएगी। तो हमारे, हमें भी गिराने के लिए लोग यही करते हैं। तो हम जब ये हो जाएगी कि उपरीति बढ़िया से बढ़िया चीज़ भी आए लेकिन मेरे काम की नहीं है, मुझे जिससे मेरी ज़िंदगी को लाभ होता है मैं तो बोलूँगा, सब फेंक दो। जब ये सारी चीज़ें आ जाएगी अंदर, फिर अपने अंदर मुँह, फिर फिर करो कि अब मेरे जो बंधन हैं, उनको काटने की इच्छा। उसके लिए उन्होंने बड़ा अच्छा उदाहरण भी दिया है लोगों ने, शंकराचार्य के चेलों ने, कि दो बहनें थीं, एक बहन की शादी तो हुई थी माली के घर और एक बहन की शादी हुई थी मछेरे के घर। अब बहनें बहनों में प्यार होता है, बहन ने बुलाया उसको, जो जिस बहन की शादी मछेरे के घर हुई थी उसको माली के घर वाली ने बुलाया। और माली के घर कहीं गुलाब के फूल रखे हैं, कहीं गेंदे के फूल रखे हैं, कहीं चंपा के फूल रखे हैं, तरह तरह के फूल उसने रख दिए। लेकिन वो जो आई थी मछली के साथ रहने वाली, मछली के घर में रहने वाली, उसके सिर में वो सर पीट के दर्द, मेरे तो बहुत सिर में दर्द हो रहा है, तबीयत बहुत घबरा रही है। उसने कहा अरे मैं तो इशारा रखा नहीं, नहीं वो टोकरा मंगवा के दो जिसमें मछली पकड़ते थे। तो उसने कहा अरे उसमें से दुर्गंध होगी, नहीं मैं वो ही मंगवा दो मुझे। तो उन्होंने वो टोकरा मंगवा के उसको दिया और जैसे ही वो टोकरा आया वो बड़ी प्रसन्न हो गई। तो शंकराचार्य ने कहा कि पहले ये इच्छा पैदा करो कि मैं इस गंध से निकलना चाहता हूँ। नाली का कीड़ा नाली से बाहर निकालोगे तो मर जाएगा। तो ये इच्छा पैदा करो अपने अंदर कि ये मैं बंधनों को तोड़ना चाहता हूँ। जब आप ये इच्छा पैदा कर लोगे तब आपके अंदर अपने आप त्याग की शक्ति आती जाएगी। जो चीज़ मुझे संसार के बंधनों में बांधती है या मेरे ऊपर लिमिटेशन लगाती है उसको मैं त्याग दूंगा। तो जब ये चीज़ पैदा कर लोगे तो त्याग की शक्ति आती चली जाएगी अपने आप। आपको कुछ त्याग करने की ज़रूरत नहीं, अपने आप आ जाएगा देखने के लिए कि अरे इस चीज़ से तो मेरे ऊपर बंधन लगता है, पाबंदी लगती है, मैं बंधनों से मुक्त होना चाहता हूँ। तो ये तो है निवृत्ति मार्ग। इन्होंने निवृत्ति वालों ने ये मार्ग दिया और इन्होंने कहा कि जो हमारे निवृत्ति मार्ग को पालन नहीं करेगा वो तो दलदल में ही फंसा रहेगा इस संसार की। वो तो संकुल, मकर, उरग, झस जाति, इन चार चीज़ों में फंसा रहेगा। वो समझ नहीं पाएगा इस दुनिया के चक्कर को। वो मगरमच्छ की तरह से लोग उसकी टांग खींचेंगे, मरेगा, उनका शिकार बन जाएगा। वो अपने आप क्या होगा उसके अंदर कि डंक मारने वाले, सांप की तरह डंक मारने वाले, कभी भी डंक मारना है कुछ पता नहीं। आज मेरे पास बहुत पैसा इकट्ठा हो गया तो मेरी लड़की मेरे डंक मार दे, दामाद मेरे मार दे, तो क्या पता सांप कितने घूम रहे हैं। और वासनाओं की मछलियों की दुर्गंध तो बहुत है। तो जो लोग निवृत्ति मार्ग का पालन नहीं करते वो इन संसार की चारों चीज़ों में फंसे रहते हैं। ना वो संसार के दुर्गंध से ऊपर उठ सकते हैं, ना वो सांप की तरह डंक मारने से बच सकते हैं, ना वो मगरमच्छ की तरह से। इसलिए निवृत्ति मार्ग अपनाओ, तब जा कर के आपको मोक्ष मिलेगी।